स्टार्ट हो गई। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। आइए हम लोग बात करते हैं अपने जिस बैच के लिए हम लोग जिस बैच को लेकर उपस्थित हुए हैं, SSC GD बैच, उसके लिए हम लोग यहाँ पे आपको कवर करवाने वाले हैं हिंदी। और <clears throat> उसमें उसके बारे में थोड़ा हम आप लोगों को बता दें, SSC GD 2025 बैच के लिए AD SMART CLASSES आप लोगों के लिए लेके आया हुआ है ऑनलाइन कोर्स, जो कि सिर्फ और सिर्फ 599 पे है। और इस 599 में इवन सिर्फ हिंदी नहीं, आप लोगों को जितने भी सब्जेक्ट्स आते हैं उसमें वो सारे पढ़ाए जाएंगे। और इसको आप आसानी से पा सकते हो, गूगल पे प्ले स्टोर पे आप इसको जाइए और देखिए, अगर आपको सर्च करने में दिक्कत हो रही हो तो इस लोगो को फॉलो करिएगा, ये लोगो आप लोगों को मिल जाएगा, इसको डाउनलोड कर लीजिए, आपको नई अपडेट्स वगैरह और कोर्स के बारे में अपडेट आपको मिलते रहेंगे। <clears throat> तो चलिए हम लोग आज हिंदी की नेक्स्ट क्लास है, मतलब एक क्लास कल हो गई थी और आज ये सेकंड क्लास है। जो बच्चे अगर इस सेकंड क्लास में जुड़े हैं तो वो अपना फर्स्ट क्लास एक बार देख लें, क्योंकि हम लोग पूरा बेस से लेके चल रहे हैं और आप लोगों को SSC GD के साथ साथ aro aro ये सारी चीज़ें आप लोगों को कवर कराने वाले हैं। तो इसमें आप लोगों को ये रहेगा, अगर आप सेकंड क्लास से जुड़े हो, सपोज that आपने फर्स्ट क्लास नहीं देखी, तो आप फर्स्ट क्लास को देख लेना एक बार, यूट्यूब पे अवेलेबल है। और इसके बाद आपको सेकंड क्लास पढ़ने में समझने में थोड़ा आसानी रहेगी। तो चलो हम लोग बढ़ते हैं अपने पीपीटी की तरफ। कल बेटा कितना हो गया था? अच्छा, 10 स्लाइड हो गई थी हैं। अच्छा, थोड़ा एक एक चीज़ और थोड़ा हम लोग रिवाइज कर लेते हैं एक बार, जिससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज़्यादा रहती है। ठीक, तो वो है क्या, जैसे कल हमने ये बताया था कि जो हमारा अपभ्रंश था, ठीक, जो अपभ्रंश था उसके देखो कितने भाग हो गए थे। जो अपभ्रंश था उसके बेटा हमारे देखो शौरसेनी अपभ्रंश, पैसाची, ब्राचड़, महाराष्ट्री, ठीक, महाराष्ट्री, मागधी और अर्धमागधी। देखो शौरसेनी हो गया, पैसाची हो गया, ब्राचड़ हो गया, मागधी हो गया, अर्धमागधी हो गया, यही तो है, महाराष्ट्री हो गया। तो इतने करके ये हमारे क्या हो गए, उसी अपभ्रंश के भेद हो गए।
जैसे संस्कृत के हमने दो भेद बताए थे ना, एक वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, ऐसे ही इसके भी हमारे क्या हो गए, दो भेद हो गए, पांच छह भेद हो गए। कौन सा? शौरसेनी, पैसाची, प्राचड़, महाराष्ट्री, मागधी और अर्धमागधी। अब जो हमारे देश की भाषाएं हैं उनको हमने क्या किया, जो अपभ्रंश जितने हुए, भाई अपभ्रंश का मतलब क्या हुआ कि भाषा का जो विकास था उसके एक टाइम पीरियड को क्या बोला गया, अपभ्रंश बोला गया, है ना। भाषा कैसे और उससे बिगड़ती चली गई या और मॉडरेट होती चली गई, तो उसके बीच के टाइम पीरियड को हमने क्या बोला, अपभ्रंश बोला। अब उस अपभ्रंश को जब पूरे कंट्री वाइज अगर उसको डिवाइड किया जाए तो पूरे छह भेद आते हैं। तो देखो क्वेश्चन कैसे पूछता है, क्वेश्चन आपको दे देगा कि राजस्थानी भाषा किस अपभ्रंश का हिस्सा है। ठीक, प्रश्न आ गया राजस्थानी भाषा किस अपभ्रंश का हिस्सा है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा कि राजस्थानी भाषा जो है वो हमारे शौरसेनी अपभ्रंश का हिस्सा है। मान लो आपको आ जाए कि बांग्ला भाषा ये किसका अपभ्रंश है, तो बांग्ला भाषा आ जाएगा आपका, मागधी का अपभ्रंश हो जाएगा। उड़िया पूछ ले, उड़िया भी बेटा आपका मागधी का है। जैसे जो हम लोग बोलते हैं, जो पूर्व की हिंदी है और उसमें जैसे अवधी आ गई, रामचरितमानस अवधी में लिखी गई ना, अवध का प्रांत, तो वहां की जो लैंग्वेज है अवधी लैंग्वेज, वो सब किसमें आ जाएगी आपकी, अर्धमागधी में। आपने देखा होगा कि ये मागधी से थोड़ा अलग है, मागधी से कैसी है, थोड़ा अलग है। इस वजह से इनको तीन भाषाओं को, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। देखो बघेल जो बुंदेलखंड साइड की भाषा है वो सब बघेली हो गई, अवधी और छत्तीसगढ़ी। ठीक, तो छत्तीसगढ़ जैसे एमपी वगैरह में जो बोले जाने वाली भाषा है वो छत्तीसगढ़ी भाषा हो गई। ठीक, एमपी से छत्तीसगढ़ बाद में अलग हुआ ना, भाषा तो पहले बन गई, तो छत्तीसगढ़ी हो गई आपकी, बघेली हो गई और कौन सी, अवधी। तो इनका जो अगर इनका भ्रंश पूछा जाए तो वो आपका अर्धमागधी हो जाएगा। तो हम प्रश्न इसलिए बता रहे हैं कि कैसे पूछे जा सकते हैं, है ना। अगर हम कोई स्लाइड पढ़ रहे हैं तो उसमें कुछ ना कुछ तो कंटेंट होगा। जैसे आपसे पूछ ले कि सिंधी, सिंधी किस अपभ्रंश का हिस्सा है या भाग है। देखो सिंधी जो भाषा है वो किसका अपभ्रंश है, हाँ तो वो आपका ब्राचड़ का हो जाएगा। पैसाची में देखो पंजाबी, ऐसे याद रखो, इसमें भी पा है उसमें भी पा है, है ना। पैसाची किसकी है, की लैंग्वेज कौन सी है, पंजाबी। कोई कंफ्यूजन? अच्छा चलो देखो हम लोग अब नेक्स्ट देखते हैं।
तो ये कल इतना डिटेल में नहीं हो पाया था और देखो, आगे हम लोग चलते हैं। हिंदी बेटा, जब हिंदी का इतिहास पढ़ो तो उसको एक रिलेट करके पढ़ो हिस्ट्री जैसे। समझ रहे हो? तो वो चीज़ें ज़्यादा क्लियर रहेंगी और समझ में भी आएँगी। यहाँ तक हो गया था कल, गिलक्रिस्ट वाला भी हो गया था, है ना? <clears throat> यहाँ तक शायद हो गया था। सुख सागर इनकी प्रसिद्ध रचना है। कल हमने चार लेखक बताए थे, मुंशी इंसान खां, लल्लू लाल, सदल मिश्र और सुख सदा सुखलाल। यही चार बताए थे ना? इनकी रचनाएँ बता दी थी। अब इसके आगे चलते हैं हम लोग। देखो, भारतेंदु पूर्व काल में देखो, जब आ, हिंदी गद्य साहित्य का विकास या हिंदी गद्य साहित्य का इतिहास पढ़ेंगे तो हम ले हम लोग देखेंगे कि जब पूरा जो हिंदी गद्य साहित्य का इतिहास आधुनिक हिंदी साहित्य का है तो उसमें क्या करेंगे कि भारतेंदु युग भारतेंदु जी ने क्या किया? हिंदी गद्य के विकास में एक अपनी अहम भूमिका निभाई। तो उनके पूर्व का हम पहले देख लेते हैं, भारतेंदु पूर्व युग उसको बोल दिया गया और उसके बाद भारतेंदु युग आ जाएगा, ठीक? भारतेंदु युग के बाद फिर आपका द्विवेदी युग आ जाएगा, है ना? प्रगतिवाद आपका फिर छायावाद आ जाएगा, प्रगतिवाद आ जाएगा, प्रयोगवाद आ जाएगा। तो ऐसे करके जो आज तक का समय पीरियड है, इसको इन लोगों ने क्या किया? कैटेगराइज कर दिया। क्या कर दिया? कैटेगराइज कर दिया। तो उसमें हम लोग पहले देखते हैं कि पूर्व भारतेंदु युग में क्या क्या चीजें हुई। <clears throat> देखो, भारतेंदु पूर्व काल में मतलब बात क्या हो रही है कि भारतेंदु के पूर्व, है ना, भारतेंदु जी का अभी आगमन नहीं हुआ, उसके पूर्व में क्या हुआ? हिंदी का पहला समाचार पत्र, कौन सा समाचार पत्र का नाम क्या है? उदंत मार्तंड, ठीक, ये मार्तंड। तो देखो बेटा, भारतेंदु पूर्व काल में जो हिंदी का, ये बहुत पूछ लेता है कि भैया हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा था, केवल इतना पूछ लिया मान लो, उदंत मार्तंड, है ना। भारत जो आपका हिंदी का है वो सबसे पहले समाचार, सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा था? उदंत मार्तंड। और देखो ये कलकत्ता से प्रकाशित हुआ, हमने कल बताया भी था कि कलकत्ता में कौन सा कॉलेज था वो वाला, हाँ विलियम, ठीक। तो उसमें क्या हुआ, <clears throat> ये देखो, फोर्ट विलियम, है ना? तो फोर्ट विलियम कॉलेज में क्या हुआ, वहाँ स्थापना हो गई 1800 में इसकी स्थापना हो गई थी फोर्ट विलियम कॉलेज की। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि हिंदी का जो पहला समाचार पत्र है वो उसका नाम पहले देख लो। नाम क्या है उसका? उदंत मार्तंड। ठीक, उदंत मार्तंड। ये भाई साहब आपका क्या है, सबसे हिंदी का पहला समाचार पत्र है। क्वेश्चन ज्यादातर पूछता है। और कब ये प्रकाशित हुआ तो 1826 में। भाई 1800 में आपका वो बन गया था कॉलेज, कलकत्ता से प्रकाशित हुआ, ये भी है। कलकत्ता में वो कॉलेज स्थापित हुआ था तो कलकत्ता से ये भी प्रकाशित हुआ। ठीक, 1828 ईस्वी में कलकत्ता से बंगदूत का प्रकाशन भी आरंभ हुआ। तो देखो दो आ गए आपके, कौन कौन से? 1826 में आपका कौन सा आया? उदंत मार्तंड। और 1828 में कौन सा आया? बंगदूत। ठीक, जिसे अठारह में सरकार ने बंद करवा दिया। उस समय सरकार किसकी थी? <laughs> सरकार किसकी थी उस समय? हैं? किस टाइम? अठारह सौ उनतीस। <laughs> बताओ भैया, अंग्रेजों का शासन था ना उस समय। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हुआ है। कब आजाद होना चाहते हो? <laughs> अठारह सौ में ही? तब तो गांधी गांधी जी का कोई रोल ही नहीं रह जाएगा, हैं? तो कहने का मतलब उस समय अब हुआ क्या? अच्छा देखो, जो हमारे ये बंगदूत थे, तो बंगदूत में हुआ क्या भाई, अब अंग्रेजों की जो पॉलिसी थी उसके अगेंस्ट इन्होंने लिखा, तो कोई भी है, कोई भी गवर्नमेंट है, अगर उसके अगेंस्ट कोई काम करोगे तो आपको बैन कर देगी। वही हाल इनके साथ हुआ। तो बंगदूत का इन्होंने क्या कर दिया भाई, उस समय समाचार पत्र ही बेटा वो माध्यम थे जिनसे लोग अपनी भावनाओं को, अपने कष्टों को, या वो जो जो चीज़ें झेल रहे थे उनको क्या करते थे, दूसरों तक प्रचारित करते थे। उस समय सोशल मीडिया तो था नहीं कि भैया ट्विटर में हमें ट्वीट करना है, सब लोग कंपेन में शामिल हो जाओ, ऐसा कुछ नहीं था। ठीक, तो उस समय सिर्फ और सिर्फ समाचार पत्र ही एक तरीके से माध्यम हुआ करते थे। तो इन्होंने क्या किया, देखा कि यार ये कुछ ज़्यादा आक्रोश फैला देगा जनता में, तो इन्होंने क्या किया, इसको बैन करवा दिया। ठीक, तो बेटा आप समझ गए ना सरकार किसकी थी। सरकार का नाम लो तो एक है दो सरकार के नाम आते हैं दिमाग में, है?
<laughs> क्यों? इतना कह तो मीडिया ने वो कर रखा है। देखो अच्छा तो बेटा यहाँ से दो क्वेश्चन क्लियर हुए आप लोगों के। कौन कौन से? हिंदी का पहला समाचार कौन सा है? तो उदंत मार्तंड। प्रकाशन कब हुआ? 1826 में। इसी के बाद कहाँ से हुआ? तो कलकत्ता से। देखो चार, तीन चार चीजें बन गई। उदंत मार्तंड का प्रकाशन कहाँ से हुआ? तो कलकत्ता से हुआ। कब हुआ? 1826 में हुआ। उदंत मार्तंड क्या था? तो सबसे पहला हिंदी समाचार पत्र था। ठीक, उसके बाद इसके बाद 1828 में क्या हुआ? तो बंगदूत का प्रकाशन हुआ। फिर उसके बाद ये अठारह में क्या कर दिया गया? ये बेचारा एक साल केवल जीवित रहा, उसके बाद इसको बैन करवा दिया गया, बंद करवा दिया गया। यहाँ तक बात याद हो गई ना? अब देखो, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने बनारस अखबार अठारह के देखो कितने साल बाद, लगभग पंद्रह साल बाद, है ना? एक देखो कितना टाइम पीरियड होता है। ये नहीं हुआ कि जैसे बंगदूत बंद हुआ तो तुरंत अगले साल ही उन्होंने चालू करवा दिया हो ना। उस समय की सिचुएशन देखी होंगी, मान लो धीरे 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 सिचुएशन और सुधरी। तो करीब पंद्रहवें साल में क्या किया, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने बनारस अखबार, किसने? राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, ये इनकी उपाधि थी, ठीक। तो सितारे हिंद इनकी उपाधि थी। जैसे तोता ए हिंद किसको कहा जाता है? तोता ए हिंद किसको कहा जाता है? अब आप लोग ये सर्च करिएगा, बाकी हम बता देंगे, लेकिन ये सर्च करोगे तो थोड़ा पढ़ोगे इसी बहाने, ठीक। देखो तो राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद ने बनारस अखबार बेटा कब स्टार्ट किया? 1844 में इसका प्रकाशन आरंभ किया। अब देखो इसकी जो भाषा थी वो कैसी थी? हिंदुस्तानी थी। मतलब जो इन्होंने अपना प्रकाशन प्रारंभ किया जिस अखबार का, बनारस अखबार का, इसका जो इसकी भाषा थी वो कैसी थी? हिंदुस्तानी। इसकी उर्दू शैली के विरोध में सुधाकर पत्र का प्रकाशन आरंभ हुआ। अब देखो हिंदी इन्होंने भाषा नहीं रखी, लैंग्वेज उस समय देखो इस समय के अगर हम हिसाब से सोचें तो हमें लगेगा कि यार हिंदी का बोलबाला था, लेकिन ऐसा नहीं था। हिंदी का बोलबाला उतना ज़्यादा नहीं था। इन लोगों ने बहुत अथक प्रयास किया, अपना पूरा टाइम उसमें खपा दिया, तब हिंदी आज इतना सुदृढ़ हो पाई है। समझ रहे हो भाई? हुआ क्या कि मुगल एम्पायर चल रहा था, तब हमारे ब्रिटिश आ गए, है ना। तो मुगल में तो ये तो नहीं था ना कि हिंदी को जोरदारी रही हो, तब उर्दू वगैरह ये सारी चीज़ें चलती थी, है ना। तो हुआ क्या कि अब हिंदी डायरेक्ट कैसे आ जाएगी लोगों के, हर लोगों के मुंह में तो आ नहीं जाएगी हिंदी। तो जब इन्होंने ये प्रकाशन किया, भाई देखो हुआ क्या कि जब ये तो कलकत्ता से प्रकाशित हुए सब, ठीक? तो कलकत्ता से प्रकाशित हुए तो कुछ ना कुछ इनमें पार्ट वो बंगाली तो झलकती ही होगी। भले वो हिंदी में था, लेकिन कुछ ना कुछ वो बंगाली का टर्म्स होंगे। इन्होंने जो बनारस अखबार स्टार्ट किया तो उसमें भाषा हिंदुस्तानी कर दी। मतलब इसमें हिंदी और उर्दू दोनों का मिक्सअप था। मतलब क्या था? दोनों का मिक्सअप था। तब इन्होंने क्या, इसकी उर्दू शैली का जो था, उसके विरोध में एक सुधाकर पत्र का प्रकाशन आरंभ हुआ। किसका? सुधाकर पत्र का। तो सुधाकर पत्र का आरंभ किसके विरोध में हुआ? तो आपका जो है हिंद, ये बनारस अखबार के विरोध में हुआ। ठीक, उसके तुरंत बाद सुधाकर अखबार आ गया। इसी क्रम में कलकत्ता से समाचार पत्र सुधावर्षण अठारह ईस्वी में नामक दैनिक का प्रकाशन आरंभ हुआ। दैनिक का मतलब हुआ कि ये प्रतिदिन छपता था। कौन सा? सुधावर्षण। ठीक तो किसने स्टार्ट किया? कलकत्ता से स्टार्ट हुआ। कब स्टार्ट हुआ? अठारह में स्टार्ट हुआ। ठीक तो अठारह में सुधावर्षण आया और वो मतलब वो प्रतिदिन छपता था। समझ रहे हो कैसा अखबार था, उसकी नेचर कैसा था, वो दैनिक अखबार था। ठीक, इतनी बात समझ में आई? पंजाब से, अब देखो पंजाब का भी रोल रहा, पंजाब से नवीन चंद्र राय ने, किसने? नवीन चंद्र राय ने ज्ञान प्रकाशिनी, इन्होंने बेटा ज्ञान प्रकाशिनी पत्रिका निकाली। कौन सी पत्रिका निकाली? ज्ञान प्रकाशिनी पत्रिका निकाली। ठीक, यहाँ तक बात क्लियर हुई। आगे चलें हम लोग। देखो अब आते हैं हम लोग, अब ये वही है राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। ठीक, इन्होंने क्या किया, विद्यालयों के लिए अनेक पाठ्य पुस्तकों की रचना करके हिंदी के विकास और प्रचार में योगदान दिया। तो जब राजा शिव प्रसाद सिंह ने और भी देखो कार्य किए, एक तो प्रकाशन जो अखबार निकाला, अखबार का नाम क्या था? बनारस अखबार। बनारस अखबार के अलावा इन्होंने क्या किया कि इन्होंने सोचा कि यार हिंदी को और कहाँ कहाँ पहुंचाया जाए। जैसे अब आप सपोज करो, मान लो हम संस्कृत के विद्यार्थी हैं और हम चाहें कि संस्कृत आम जनमानस तक पहुंचे, तो संस्कृत के लिए हमें कुछ रोल करने पड़ेंगे ना। संस्कृत के लिए हमें क्या करना होगा कि उसको हम पाठ्यक्रम में शामिल करें, तब तो बच्चे पढ़ेंगे ना उसको। पाठ्यक्रम में शामिल करने के बाद हो सकता है कुछ बुक्स ऐसे निकालें जो संस्कृत से ही हों। जब धीरे धीरे सीख जाएंगे तो संस्कृत पढ़ना सीख जाएंगे। ऐसे ही हिंदी के लिए कार्य हुए। तो इन्होंने क्या किया, विद्यालयों में अनेक पाठ्य पुस्तकों की रचना करी, ठीक, और हिंदी के विकास और प्रचार में इन्होंने क्या किया, योगदान दिया। अब एक दूसरे आते हैं राजा लक्ष्मण सिंह। राजा लक्ष्मण सिंह ने 1861 ईस्वी में आगरा से प्रजा हितैषी, देखो दो चीजें क्लियर हैं इसमें।
1861 में, ठीक, किसने? राजा लक्ष्मण सिंह ने प्रजा हितैषी नामक समाचार पत्र प्रकाशित किया। इन्होंने संस्कृत गर्भित शुद्ध हिंदी का प्रचार प्रसार किया। अब देखो यहाँ से एक चीज क्लियर हो रही होगी कि जो राजा लक्ष्मण सिंह ने जो थे, इन्होंने शुद्ध संस्कृत हिंदी जो मिश्रित हिंदी थी तो उसमें उर्दू का रोल नहीं रहा होगा, है ना। इन्होंने कैसा समाचार पत्र निकाला, नाम उसका था प्रजा हितैषी। अब प्रश्न ये आ जाता है कि भैया जो प्रजा हितैषी अखबार है वो किसके द्वारा निकाला गया? तो राजा लक्ष्मण सिंह के द्वारा। कब निकाला गया? तो आपका कब निकाला गया? 1861 ईस्वी में, ठीक। अच्छा, अठारह, अब थोड़ा पहले की बात कर लेते हैं। 1817 ईस्वी में कलकत्ता बुक सोसाइटी और 1833 ईस्वी के लगभग आगरा स्कूल बुक सोसाइटी की स्थापना हुई। इससे विभिन्न विषयों की पुस्तकों का प्रकाशन हुआ। तो book society, school book society, इनका मतलब यही था कि जो विद्यालय स्तर पर कार्य करती थी, ठीक। कौन कौन सी थी? कलकत्ता बुक सोसाइटी और 1833 के लगभग आगरा स्कूल बुक सोसाइटी। तो देखो यहाँ क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है कि भैया कलकत्ता बुक सोसाइटी की स्थापना कब हुई? 1817 में। और 1833 में क्या हुई? आगरा स्कूल बुक सोसाइटी, ठीक। यहाँ के बाद इन्होंने क्या किया? विभिन्न विषयों की पुस्तकों का प्रकाशन किया। आगे चले बेटा। <coughs> देखो ये हम लोग बात कर रहे थे भारतेंदु जी के आने के पूर्व की बातें। राजा शिव प्रसाद हो गए, कलकत्ता के लोग हो गए, इसके बाद आपका राजा लक्ष्मण सिंह हो गए, ठीक। पंजाब से इसकी थोड़ा बहुत विकास हुआ। Agra school book of society, इन्होंने अपना वर्क किया, ठीक। तो यहाँ तक बात समझ में आई। अब हम लोग बात करते हैं भारतेंदु युग की। देखो भारतेंदु जी को, ठीक, तो भारतेंदु जी को आधुनिकता का प्रवर्तक साहित्यकार माना जाता है। भारतेंदु जी को क्या माना जाता है? तभी तो इनको आधुनिक हिंदी गद्य साहित्य का पिता जनक कहा जाता है, इसी वजह से, क्योंकि इन्होंने सबसे ज्यादा भूमिका निभाई। तो इनको क्या बोला जाता है? आधुनिकता का या आधुनिक हिंदी का, इसमें ऐसे लिख सकते हो, आधुनिक हिंदी का साहित्यकार माना जाता है। इन्होंने हिंदी की विभिन्न विधाओं में साहित्य सृजन किया। हिंदी की विभिन्न विधाएं मतलब समझ गए, जैसे नाट आपके नाटक हो गए, कहानी हो गए, तो ये सब विधाएं हैं ना। तो इनमें इन्होंने क्या किया? साहित्य सृजन किया। 1850 ईस्वी में उन 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक की अवधि, देखो लगभग 50 साल है ना, 50 साल तक की अवधि को क्या कहा जाता है? भारतेंदु युग कहा जाता है। क्या बोला जाता है बेटा?
तो अगर कोई पूछे कि देखो हमने आपको बताया था, ये कुछ चीज़ें याद आई, हज़ार से चौदह सौ, चौदह सौ से अठारह सौ, अठारह सौ से अब तक। हाँ, ये आपकी प्राचीन हिंदी में आता था समय पीरियड, ये आपका किसमें आता था? मध्य हिंदी या मध्यकालीन हिंदी, और ये आपकी आती थी आधुनिक हिंदी। तो अब हम लोग चर्चा देखो सब 1800 वाले समय चल रहे हैं ना, तो अब ये चर्चा सब चल रही है आपकी आधुनिक हिंदी की। किसकी चल रही है? आधुनिक हिंदी की। तो देखो भारतेंदु युग किसको, इनकी अवधि क्या मानी गई? 1850 ईस्वी से लेके 1900 ईस्वी तक। ठीक, यहाँ तक कोई दिक्कत? 1800, अब देखो हम लोग इस पे चल रहे हैं, इसी के आगे पढ़ते जाएंगे, हम इसका इतिहास पढ़ लेंगे और इसके बाद जो अपना व्याकरण पोर्शन है वो पढ़ लिया जाएगा। ठीक, देखो भारतेंदु ने राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की अरबी फारसी प्रधान, आ, ये शायद छूट गया क्या? हाँ, ये शायद पॉइंट एक्स्ट्रा बन गया है। देखो ये पॉइंट अलग है, एक ही में है साथ में। ठीक, तो देखो यहाँ से एक चीज़ क्लियर होती है कि जो राजा सितारे हिंद थे, शिव प्रसाद सितारे हिंद, इन इन्होंने इनकी जो हिंदी थी उसमें अरेबिक वर्ड्स भी यूज़ किए गए, उर्दू का भी यूज़ किया गया। मतलब धीरे धीरे ये हिंदी को लाए कि हिंदी को बीच बीच में लाओ, तब तो भाई उर्दू पढ़ने वाले, अरेबिक पढ़ने वाले वो साथ साथ में हिंदी को समझें, है ना। दो चार वर्ड भी मिलेंगे तो उनको हिंदी थोड़ा पता चलेगी। ऐसे करके हिंद की सितारे हिंद की अरबी फारसी प्रधान हिंदी और राजा लक्ष्मण सिंह की संस्कृतनिष्ठ हिंदी के बीच का मार्ग निकाला। देखो अब इनकी तो ऐसी थी अरबी फारसी प्रधान हिंदी थी, अरबी फारसी का रोल था, और इनकी राजा लक्ष्मण सिंह की कैसी थी हिंदी? संस्कृतनिष्ठ थी। ये तो अभी हमने पीछे स्लाइड में बताया कि इन्होंने शुद्ध संस्कृत का प्रयोग किया है ना, के शब्दों का। तो इनकी जो राजा लक्ष्मण सिंह की संस्कृतनिष्ठ हिंदी थी, अब देखो एक अरेबिक और उर्दू से निष्ठ है लैंग्वेज और एक आपकी शुद्ध संस्कृत निष्ठ है, तो इन्होंने इसके बीच का मार्ग निकाला। मतलब इसके भी कुछ टर्म शामिल हो सकते हैं और इसके भी कुछ टर्म शामिल हो सकते हैं। भाई एकदम से तो परिवर्तन हो नहीं जाएगा, है ना। ऐसे करके धीरे का इन्होंने मध्य मार्ग निकाला और बीच का मार्ग निकाला। हिंदी खड़ी बोली के विकास में भारतेंदु जी का योगदान हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र चंद्रिका और बाल बोधिनी पत्रिकाओं के निबंधों में द्रष्टव्य। तो यहां से आपको यह समझना है कि भारतेंदु जी द्वारा तीन पत्रिकाओं का इनका प्रकाशन हुआ। कौन कौन से? हरिश्चंद्र मैगजीन 1873 ईस्वी में, हरिश्चंद्र चंद्रिका और बाल बोधिनी 1874। ठीक, तो यहां पर इनके निबंध जो प्रकाशित हुए उनमें द्रष्टव्य है।
यहाँ तक कोई दिक्कत? क्योंकि देखो इनका पीरियड बेटा 1850 से उन्नीस सौ ईस्वी तक माना गया, तो ये अठारह सौ तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर ये सब इसी के बीच में आ गया। ठीक, कोई दिक्कत? देखो आधुनिक हिंदी साहित्य के रचनाकारों का मूल स्वर नवजागरण है। इसके प्रमुख रचनाकार हैं, एक तो भारतेंदु हरिश्चंद्र हो गए, ठीक, हाँ भारतेंदु युग के जितने भी थे तो भारतेंदु हरिश्चंद्र हो गए, पंडित प्रताप नारायण मिश्र हो गए, इन्होंने एक निबंध लिखा है बात, बद्री नारायण चौधरी, बद्री नारायण चौधरी को ही क्या बोला जाता है? प्रेमधन। बालकृष्ण भट्ट, अंबिकादत्त व्यास, अंबिकादत्त व्यास का बेटा संस्कृत में भी रोल रहा है, संस्कृत में भी इन्होंने एक उपन्यास लिखा शिवराज विजयम। कौन सा लिखा? हाँ कभी कभी पूछा जा सकता है। शिवराज विजयम किसकी कृति है? तो शिवराज विजयम बेटा किसकी है? अंबिकादत्त व्यास की। ठीक, राधाचरण गोस्वामी, ठाकुर जगमोहन सिंह, लाला श्रीनिवास दास, सुधाकर द्विवेदी और राधा कृष्ण। तो देखो प्रताप नारायण मिश्र का एक निबंध तुम लोगों ने पढ़ा होगा, आ, बात क्या है, ये इनका निबंध है, काफी फेमस निबंध रहा बात। ठीक, हाई स्कूल या हाई स्कूल में शायद था, हाई स्कूल में था, अगर तुम लोगों ने केवल नाम उसका टाइटल देखा हो, भले पढ़ा हो ना पढ़ा हो, लेकिन टाइटल तो याद होगा, प्रताप नारायण मिश्र बात। ठीक, तो बेटा इतने इनका बताने का ये मतलब था कि जो इतने राइटर हैं ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? भारतेंदु युग के अंतर्गत आते हैं। चाहो तो हेडिंग डाल के नोट कर लो, भारतेंदु युग के प्रमुख कवि ये लेखक, तो आपके आ जाएंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र, पंडित प्रताप नारायण मिश्र, बद्री नारायण चौधरी, हाँ बालकृष्ण भट्ट, अंबिकादत्त व्यास, राधाचरण गोस्वामी, ठाकुर जगमोहन सिंह, लाला श्रीनिवास दास और सुधाकर द्विवेदी। इसके बाद राधा कृष्ण। ठीक, ये आ गए। नोट कर रहे हो क्या आप लोग? केवल राइटर के नाम नोट कर लो, क्योंकि मान लो अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि बालकृष्ण भट्ट किस युग के लेखक हैं, बालकृष्ण भट्ट द्विवेदी युग या आपका भारतेंदु युग या प्रगतिवाद युग या प्रयोगवाद युग या छायावाद, छायावादोत्तर, तो आप उसमें कंफर्म कर सकते हो कि यार बालकृष्ण भट्ट का नाम हमने भारतेंदु युग में देखा और ये वहीं के हैं। ठीक, आगे चलें बेटा।
कहाँ चले गए? देखो, हिंदी के विकास में काशी नागरी प्रचारणी सभा अठारह सौ तिरानवे और इंडियन प्रेस प्रयाग का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये जो काशी नागरी प्रचारणी सभा थी, ये बेटा आपकी बनारस में, ठीक? कहाँ पे थी? बनारस में। हाँ, कौन सी? काशी नागरी प्रचारणी सभा, हिंदी के लिए सबसे महत्वपूर्ण योगदान, ठीक? ये कब इसकी स्थापना हुई? अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। और इंडियन प्रेस प्रयाग का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। बात वही आ गई ना, ये देखो काशी में और ये प्रयाग, प्रयाग मतलब समझ गए, प्रयागराज, ठीक। प्रयागराज में इंडियन प्रेस और काशी में काशी नागरी प्रचारणी सभा, मतलब समझ रहे हो कि आ, काशी से चलते हुए इधर प्रयाग की तरफ आना है ना, तो काशी में, इसके बाद प्रयाग में, काशी में काशी नागरी प्रचारणी सभा नाम से ही स्पष्ट है, और प्रयाग में कौन सा हुआ? Indian press. नागरी प्रचारणी सभा की प्रेरणा से इंडियन प्रेस प्रयाग द्वारा जून 1900 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन आरंभ हुआ। इसके प्रथम संपादक चिंतामणि घोष थे। अब देखो 1900 में स्टार्ट हो गया, 1900 में आपका जैसे ये पत्रिका स्टार्ट हुई कौन सी? आ, सरस्वती। अब आ जाएगा कि सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ, तो देखो इंडियन प्रेस द्वारा। सरस्वती पत्रिका का संपादन कहाँ हुआ? इंडियन प्रेस द्वारा। कब हुआ? तो 1900 में। कहाँ हुआ? वो प्रयाग द्वारा, ठीक। इसके बाद संपादक कौन थे? तो चिंतामणि घोष थे, ठीक। तो अब इससे खुद समझ लो कितने क्वेश्चन बन सकते हैं कि सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? चिंतामणि घोष। सरस्वती पत्रिका का संपादन कब हुआ? 1900 में। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ? प्रयाग प्रेस द्वारा। प्रयाग प्रेस कहाँ अवस्थित था? तो Prayag press, Indian press, Indian press Prayag में। तो समझ गए, इतने क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। अच्छा, कुछ नए पॉइंट मिले इस बार पढ़ने में कि ये सब पता था? अब देखो बेटा, आते हैं हम लोग द्विवेदी युग में। पहले हम लोगों ने पढ़ा पूर्व भारतेंदु युग, फिर हम लोगों ने पढ़ा भारतेंदु युग, अब हम लोग आते हैं द्विवेदी युग में, ठीक? तो द्विवेदी युग में जब हम लोग बात करते हैं तो द्विवेदी युग में पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी, देखो 1900 ईस्वी तक इनका भारतेंदु युग चला, कब तक चला? 1900 ईस्वी तक। 1900 के बाद जैसे ही कुछ परिवर्तन हुए, वो सब आपके आ गए द्विवेदी युग में, ठीक? तो द्विवेदी युग में क्या हुआ? 1903 में सरस्वती पत्रिका के संपादक नियुक्त हुए, वही सरस्वती पत्रिका, ठीक? कौन? जिसके संपादक कौन थे? चिंतामणि घोष। तो संपादक तो बदलते रहते हैं ना, संपादक मंडल होता है तो संपादक बदलते रहते हैं। तो 1903 में क्या हो गए, जो पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी थे, इनको क्या उसका नियुक्त किया गया? संपादक नियुक्त किया गया, ठीक। सरस्वती पत्रिका को 20वीं शताब्दी के आरंभिक चरण का विश्वकोश कहा गया। तो इसको 20वीं सदी का, क्योंकि 1900 स्टार्ट हो गया ना 1900 वाले सन, तो अब वो कहा क्या जाने लगा? 20वीं शताब्दी। जैसे हम लोग 2024 में चल रहे हैं, तो अब 2000 चल रहा है तभी तो इसको 21वीं शताब्दी बोला जाता है, बोलते हैं ना भाई 2000 के ऊपर चलने लगा तो 21वीं शताब्दी चलने लगी। यहीं अगर 2100 की बात करें, 2112 होता तो ये कौन सी होती? 22वीं शताब्दी होती, ठीक। तो देखो उन्नीस उन्नीस सौ तीन में ये क्या हो गए? संपादक नियुक्त हुए कौन? महावीर प्रसाद द्विवेदी। किस पत्रिका के? सरस्वती पत्रिका के। सरस्वती पत्रिका को क्या बोला गया? आरंभिक चरण का विश्वकोश। अब आपसे सपोज करो प्रश्न ऐसे लिखा है कि आरंभिक चरण का विश्वकोश किसे कहा गया? आरंभिक चरण का विश्वकोश किस पत्रिका को कहा गया? ठीक, तो मान लो कई नाम आपको दे दे तो अब तो कंफर्म हो जाएगा ना कि यार सरस्वती पत्रिका को ही आधुनिक चरण का विश्वकोश कहा गया। 1903 में यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी संपादक के रूप में नियुक्त हो गए। इतनी बात क्लियर हो गई। वर्ष 1900 से 1920 तक की अवधि को 1850 से बेटा 1900 तक की अवधि को क्या बोला गया था? भारतेंदु युग। 1900 से लेके 1920 तक की अवधि को क्या बोला गया?
द्विवेदी युग बोला गया, ठीक। इस युग को डॉक्टर नगेंद्र ने जागरण सुधार काल कहा है। देखो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डॉक्टर नगेंद्र और आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक, इन लोगों ने क्या किया, हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखने में सबसे अहम भूमिका निभाई। कौन कौन? रामचंद्र शुक्ल और डॉक्टर नगेंद्र। तो इन्होंने जो डॉक्टर नगेंद्र हैं, इन्होंने इसी द्विवेदी युग को जागरण सुधार काल कहा। क्या बोला? जागरण सुधार काल। मतलब या तो जागरण सुधार काल कह लो, क्या कह लो, या तो जागरण सुधार काल कह लो, या तो आप द्विवेदी युग कह लो। तो अगर बात आए कि डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा क्या कहा गया, तो इसी को जागरण सुधार काल कहा गया। पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरल और शुद्ध भाषा के प्रयोग पर विशेष बल दिया। वे लेखकों, कवियों की रचनाओं की वर्तनी और व्याकरण संबंधी त्रुटियों को स्वयं संशोधित कर देते थे और उन्हें शुद्ध लिखने हेतु प्रेरित करते थे। क्या करते थे? वो स्वतः उसको स्वयं करते, सही करते थे और दूसरों को भी प्रेरित करते थे। तो ये एक तरीके से योगदान ही तो हुआ हिंदी के क्षेत्र में, है ना। आप किसी के पास कोई अपना निबंध ले जाओ या अपनी कहानी ले जाओ, अपनी कविता ले जाओ, वो व्यक्ति आपको करेक्शन उसका कर दे और आपको करेक्टनेस उसकी बता दे कि यहाँ यहाँ आपकी गलतियाँ थी और आप आगे ऐसे सुधार करो, तो मतलब उसका हिंदी में पकड़ होगी अच्छी। तो इस वजह से ये अपना काम ये ये करते थे कि जो भी एक तो संपादक थे, है ना, तो त्रुटियों को स्वयं संशोधित कर देते थे और उन्हें शुद्ध लिखने हेतु तो प्रेरित करते थे। इतनी बात क्लियर हो गई। टाइम पीरियड कब से कब माना जाता है? 1900 से 1920 तक। देखो अब ये देख लो, द्विवेदी युग के प्रमुख कवि कौन कौन है। देखो मैथिली शरण गुप्त, बहुत फेमस नाम है मैथिली शरण गुप्त, आप लोगों ने हाई स्कूल इंटर में पढ़ा होगा, है ना। तो मैथिली शरण गुप्त ने कौन सी एक इन्होंने वो लिखा है, साकेत, है ना, सखीवे मुझसे कह के जाते ऐसे करके। तो साकेत बहुत अच्छा ग्रंथ है इनका, और भी तमाम लिखे इन्होंने। तो साकेत इनके द्वारा लिखित है। रामचरित उपाध्याय, अयोध्या प्रसाद, अयोध्या सिंह हरिऔध, हाँ अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, ये इनका एक शॉर्टकट नेम था, है ना।
अच्छा हाँ लिखा तो है उधर। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, ठीक? एक बार हमने प्रश्न देख रहे थे, कहीं हमें मिला था प्रैक्टिस सेट हो या कहीं पे हो, उसमें ये लिखा था हरिऔध का पूरा नाम है। अब बताओ ये कोई पूछने वाली बात है? भाई हरिऔध उनका टाइटल हो गया, अब हरिऔध का पूरा नाम है तो अयोध्या सिंह प्रसाद, अयोध्या प्रसाद सिंह हरिऔध। तो जिसने भी एक बार कम से कम राइटर का नाम पढ़ लिया होगा उसका वो प्रश्न सही हो गया होगा, है ना? तो हरिऔध किसका टाइटल है? अयोध्या सिंह उपाध्याय का। नाथूराम शर्मा हो गए, इनको शंकर बोलते थे। सियाराम शरण गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी तो भाई रहेंगे ही, क्योंकि द्विवेदी युग की बात है, भारतेंदु युग की बात होगी तो भारतेंदु जी तो रहेंगे ही रहेंगे, है ना? इसके बाद जगन्नाथ दास रत्नाकर, राय देवी प्रसाद, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, राम नरेश त्रिपाठी, राम नरेश त्रिपाठी की भी बहुत कविताएँ हैं, है ना? बालकृष्ण शर्मा नवीन। तो ये बेटा नाम है कुछ जो द्विवेदी युग के प्रमुख कवि और लेखक हैं। कौन कौन से? मैथिली शरण गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, बालकृष्ण गुप्त, राय देवी प्रसाद पूर्ण, बालकृष्ण शर्मा, राम नरेश त्रिपाठी, गया प्रसाद शुक्ल, सियाराम शरण गुप्त। ऐसे करके ये लोग जो है आपके द्विवेदी युग के हैं। एक बार हम इधर साइड हो जाते हैं, एक बार अपने मन से देख लो, नोट करने वाले बच्चे नोट भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लेना जो लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं। देखो नेक्स्ट हम लोग चलते हैं छायावाद युग। अब कौन सा युग आ गया? छायावाद युग आ गया। हाँ तो देखो बेटा, छायावाद युग वर्ष 1918 से 1936 को हिंदी साहित्य में भक्ति काव्य के बाद स्थान दिया जाता है। छायावादी काव्य में देखो 1900 कितना, 1900 से 1920 तक ये माना गया आपका द्विवेदी युग, है ना। तो द्विवेदी युग के बाद अब देखो साल दो साल का ऊपर नीचे तो होगा, क्योंकि वो वाली कविताओं का जैसे छायावाद छायावाद हुआ तो उनके अठारह, उन्नीस सौ अठारह से लगभग माना जाता है, तो 1918 एक दो साल का इधर उधर चलता है 1936 तक। ये क्या माना गया आपका? छायावाद। इसके लिए चार राइटर फेमस हैं, प्रसाद मतलब जयशंकर प्रसाद, पंत, सुमित्रानंदन पंत, निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और वर्मा, महादेवी वर्मा। तो प्रसाद, पंत, निराला, वर्मा, ये हैं छायावादी कर्मा। मतलब अगर छायावादी युग की बात करें तो ये चार आपके राइटर आते हैं। इसमें क्या हुआ, छायावादी काव्य में प्रसाद जी ने यदि प्रकृति को मिलाया, निराला ने मुक्तक छंद दिया, पंत जी ने शब्दों को सरस बनाया, तो महादेवी वर्मा ने उसमें प्राण डाले। देखो, इसीलिए ये छायावाद के छायावाद के प्रवर्तक कहे गए। कौन कौन? प्रसाद, पंत, निराला और वर्मा। तो प्रसाद जी ने यदि प्रकृति को मिलाया, प्रसाद, जयशंकर प्रसाद प्रकृति का चित्रण किया, तो प्रकृति को मिलाया तो निराला ने मुक्तक छंद दिया, पंत जी ने शब्दों को सरस बना दिया, ठीक, तो महादेवी वर्मा ने उसमें प्राण डाल दिए। अच्छा, यहां तक बात हो गई, चार राइटर इसमें क्लियर हो गए। कौन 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 बेटा? प्रसाद, पंत, ऐसे याद रखो ना, प्रसाद पंत निराला वर्मा। एक बार बोलो, प्रसाद पंत निराला वर्मा, ये हैं छायावादी कर्मा। तो आपको इसमें चार चीजें क्लियर हो गए, मतलब एक चार राइटर क्लियर हो गए, प्रसाद पंत निराला वर्मा, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत। अच्छा देखो, एक क्वेश्चन आया था, प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा गया? हाँ, तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा? अच्छा, इनका जन्म कहाँ हुआ था बताओ? अल्मोड़ा में हुआ था, है ना? मैथिली शरण गुप्त का जन्म कहाँ हुआ था? नहीं नहीं, इसको सर्च करना, ठीक। देखो हाँ चला गया। देखो अपभ्रंश को आगे चलें हम लोग, ये दो चीज़ें देख लेना आप लोग, कंफर्म कर लेना, ठीक। आगे देखो, अपभ्रंश को रामचंद्र शुक्ल ने, ये तो हमने उस दिन भी बता दिया था, प्राकृताभास बोला तथा चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने पुरानी हिंदी का, ठीक। ये बात हमने शायद ये दो बार यहाँ पर लिख गई है, तो ये चीज बता दी थी। अपभ्रंश जो टाइम पीरियड था उसको इन्होंने क्या बोला, रामचंद्र शुक्ल ने क्या बोला, प्राकृताभास, और चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने क्या बोल दिया। अच्छा, तो आज हम लोग सोच रहे हैं छायावाद तक रखते हैं, ठीक। हमने पूर्व भारतेंदु युग पढ़ लिया, भारतेंदु युग पढ़ लिया, इसके बाद द्विवेदी युग पढ़ लिया, छायावाद युग पढ़ लिया, ठीक है। अब ज़्यादा युग पढ़ लोगे तो युग युग हो जाएगा, है ना, कंफ्यूज हो जाओगे। तो एक चीज़ इसमें हम आपको होमवर्क बता रहे हैं कि जितने भी युग रहे इनके प्रमुख कवि और लेखकों के नाम एक जगह लिख लेना, आप हेडिंग डालना पूर्व भारतेंदु युग, उसमें कई नाम आ जाएंगे, कौन कौन सी पत्रिकाओं का प्रकाशन हुआ। अच्छा, एक प्रश्न अगर आ जाए, उदंत मार्तंड का प्रकाशन किस युग में हुआ, बताओ, आज पढ़ा है हम लोगों ने। उदंत मार्तंड का प्रकाशन किस युग में हुआ? हाँ, इन्होंने देखो सही बताया, पूर्व भारतेंदु युग, ठीक। इसके बाद सरस्वती पत्रिका का संपादन किस युग में हुआ? 1900 में हुआ था। हाँ, तो 1900 से 1920 द्विवेदी युग चलेगा, है ना। चिंतामणि घोष इसके पहले संपादक थे। आफ्टर that उसके बाद कौन बने? पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी को बनाया गया, है ना। तार सप्तक वगैरह का वो किया गया, है ना, सात कवि रखे गए। ये सारी चीजें आएंगी। अभी तुम लोगों को डिटेल में एक चीज और पढ़ाएंगे, जो ये हमारी उपभाषाएं हैं ना, जैसे मगही, अर्धमागधी, शौरसेनी, अपभ्रंश में जो जो हैं, तो इनके बारे में डिटेल में बता देंगे कि कौन किस क्षेत्र में बोली जाती है। बघेली कहाँ बोली जाती है, है ना। इसके बाद आपकी छत्तीसगढ़ी कहाँ कहाँ बोली जाती है, इसके बाद आपकी अवधी भाषा कहाँ कहाँ तक है। तो ये सारी चीज़ें आपको नेक्स्ट स्लाइड में मिलती जाएंगी। मतलब ये मान लो कि जो आपका हिंदी साहित्य का इतिहास है, इससे ऊपर हमारी समझ से तुम्हारे SSC GD, aro aro इनके ऊपर से नहीं जाएगा, इससे ऊपर नहीं जाएगा, समझ रहे हो? क्योंकि इतना डिटेल में वैसे होता तो पुलिस वाले को हमने पुलिस वाले बैच में पढ़ाया था, दो दिन में शायद हमने हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ा दिया था मेन मेन। तो बात दो दिन वाली पढ़ने की नहीं है, इसमें तुम डिटेल में पढ़ लो जिससे तुम्हारी हिंदी पूरी चीज़ें कवर हो जाएं। एक बार नोट्स बनाओ, वो हमेशा काम आए।
है ना? ज़रूरी थोड़ी ना है कि हम केवल पुलिस का ही दे रहे हैं एग्ज़ाम, हम आगे और भी किसी का देना चाहते हैं। तो इस इस नोट्स में आप लोगों को सारी चीज़ें, सारा कंटेंट मिल जाएगा जो इंपॉर्टेंट है। और नहीं तो तुम लोगों ने प्रैक्टिस सेट में देखे भी होंगे, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। काशी नागरी प्रचारणी सभा हो गया, इंडियन प्रेस हो गया, तब दिमाग कंफ्यूज हो जाता है यार ये तो हमने कहीं पढ़े नहीं था, है ना? तो इन चीज़ों को आप लोग गौर करिए। आप लोग वीडियो यहाँ देख लो, ना समझ में आए, ये तो सबसे अच्छा तो डिजिटल फॉर्म का यही एक अच्छा वो है कि आप लोग इसको बाद में पूरा डिक्टो वैसे ही आप देख सकते हो घर पे जाके। तो पीडीएफ सर से हम बोल देंगे तो टेलीग्राम पे आप लोगों को अवेलेबल हो जाएगी दस दस स्लाइड करके। और नहीं तो अगर आप लोग या तो वीडियो देख देख के एक बार बनाओ, हम कहते हैं एक घंटा लगेगा आपको वीडियो बनाने, मतलब नोट्स बनाने में, लेकिन वो गारंटी है कि वो नोट्स जो भी आप स्वतः से बनाओगे बेटा वो दिमाग में चढ़ जाएगा। समझ रहे हो? जो नोट्स आप खुद से बनाओगे वो चीज़ें दिमाग में चढ़ जाएंगी। काशी नागरी प्रचारणी, इंडियन प्रेस कब हुआ, 1800 उदंत मार्तंड कब आया, इसके बाद कौन सी पत्रिका आई, है ना, बंगदूत कब आया, बंगदूत पहले आया कि बाद में आया, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। चलो तो हम लोग बेटा अब आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं। और आप लोगों को एक बार बता दें कि जो लोग यूट्यूब पे जुड़े हैं, यूट्यूब पे क्लास देख रहे हैं, उन लोगों के लिए एक बार फिर से बता दें कि बेटा ये हम लोगों का एक चैनल है AD SMART CLASSES, जिसमें जो आप लोगों के लिए फ्री में, अभी तो आपके लिए SSC GD के लिए जो हिंदी का बैच है वो अभी फ्री में चल रहा है। और आप लोग चाहें कोचिंग का सपोर्ट करें, आप लोग गूगल प्ले से इस लोगों को देख के, हो सकता है दूसरे इस नाम से और भी कुछ पड़े हों, तो आप इस लोगों को देख के ऐप डाउनलोड करिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद आप अगर चाहें तो ऑनलाइन फ़ीस बिल्कुल नाम मात्र की रखी गई है, पाँच सौ छः सौ रुपये कुछ नहीं होते अगर देखा जाए, चार सब्जेक्ट जितने भी सब्जेक्ट आते हैं SSC GD वालों को वो सारे पढ़ाए जाएंगे। तो आप लोग एक बार ट्राई करके देखिए। जो बच्चे बेसिक से सीखना चाहते हैं, देखो हम लोगों का मेन मोटिव है कि हम लोग बेसिक से आप लोगों को उस चीज़ को सिखाना चाहते हैं जिससे आपको इन फ्यूचर सारे एग्जाम्स में उन चीज़ों को कंटेंट आपको अच्छा मिले और अच्छे से आपकी तैयारी हो सके। SSC GD के लिए आपको ऑनलाइन कोर्स केवल पाँच सौ निन्यानवे रुपये में है, आप डाउनलोड कर सकते हैं ADSC app को, ठीक। इसके बाद फिलहाल के लिए अगर आपको हिंदी की क्लासेस, मैथ की क्लासेस, रीजनिंग की क्लासेस देखनी है तो आप यूट्यूब का सहारा ले सकते हैं, टेलीग्राम से आप पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे आप लोग फॉलो कर सकते हैं, इसकी पोस्ट को देख सकते हैं, ठीक। चलो मिलते हैं कल, कल, तब तक के लिए नमस्कार।